Sir, heavy fluctuation समझ में नहीं आ रहा है। What does the graph say? Stocks are going up. Stocks are going down.
Good morning friends, welcome once again to Nifty analysis from tradingfab.in। आज 30 मार्च 2020 मंडे है, सुबह के 8:45 हो रहा है। थोड़ा सा लेट आ सकता है ये वीडियो। मंडे है, नया वीक शुरू हो रहा है। एनालिसिस शुरू करने से पहले, चार्ट एनालिसिस शुरू करने से पहले 2 मिनट एक बार सोशल बातें कर लेते हैं। ये वीकेंड में कुछ देखने को जो मिला है उसके ऊपर 2 मिनट बात कर लेते हैं। अभी ये जो सिनारियो है, नेशनल राष्ट्रीय आपत्ति आ चुकी है, कोरोना का टेंशन काफ़ी बढ़ चुका है, 1000 के ऊपर केसेस इंडिया में हो गए। और ये सैटरडे संडे देखने को मिला है कि इसमें अभी गंदी राजनीति पॉलिटिक्स शुरू हो चुकी है। अगर आप ट्विटर अकाउंट्स देखें कई सारे पॉलिटिशियंस का तो आपको समझ में आ जाएगा। तो जब हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि जब आप जहाँ है वहीं रुके, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, तो उसके बाद सैटरडे संडे क्या होता है, घर से तमाम लोग बाहर निकलते हैं गांव जाने के लिए। दिल्ली के जो आनंद नगर डिपो है वहाँ पर काफ़ी भीड़, लाखों की संख्या में लोग इकट्ठा होते हैं। तो इसके पीछे ज़रूर किसी का कहना होगा या फिर ऐसे ही बिना बोले सब अपनी सोच से घर से बाहर नहीं निकलते। इसमें कुछ लगभग थोड़ा सा मीडिया का भी हाथ हो सकता है, लेकिन इसमें जो गंदी पॉलिटिक्स शुरू हो चुकी है इससे अफरा तफरी का माहौल यहाँ पर क्रिएट हो सकता है। और जो अभी 1000 केसेस है इंडिया में, वो जल्दी से 10,000 या फिर 1 लाख के ऊपर जा सकती है। इसका ज़रा भी डर इस भीड़ को नहीं है। और जो अपनी गंदी पॉलिटिक्स कर रहे हैं उनको ज़रा भी इस सिचुएशन का एहसास नहीं है, लोगों का ख्याल नहीं है। जो इमरजेंसी लागू की गई थी कुछ सालों पहले, वो उसके पीछे पॉलिटिकल एम्बिशन था, लेकिन ये जो लॉकडाउन हुआ है इसके पीछे लोगों को मृत्यु से बचाना है। ज़्यादातर लोग जो 60 अबव है, जिनका इम्यून सिस्टम ज़्यादा अच्छा नहीं है, वो लोग इसके गिरफ्त में आके डेथ तक ये इसका परिणाम भुगतना पड़ सकता है। जो यंगस्टर्स है, जो जिनका इम्यून पावर ज़्यादा है, वो कैरियर्स बन सकते हैं। उनको बाधित अगर होने के बाद वो ठीक भी हो सकते हैं, लेकिन वो कैरियर्स बन सकते हैं, अपने से वो और दूसरों को ये बीमारी फैला सकते हैं। तो इसके लिए ये लॉकडाउन है। लेकिन लोग हैं जो समझ नहीं पा रहे, पढ़े लिखे लोग भी समझ नहीं पा रहे। जो यूट्यूबर्स हैं, खासकर दो है यूट्यूबर्स जो देखने में आया है कि उसके बाद लॉकडाउन के बाद अपना काम निपटा के, अपनी ड्यूटी निपटा के वो भी गांव की तरफ चल पड़े। अपना जो फार्म हाउस था, अपने पेरेंट्स का जो माँ बाप का घर था, उसकी तरफ चल पड़े। तो जो पढ़े लिखे उनको भी नहीं समझ में आ रहा है, और जो ऐसे लोग हैं जो गांव जाने की फिराक में ज़्यादा कर भीड़ इकट्ठा करें, काफ़ी टेंशन इसके बाद बढ़ सकती है। 15 अप्रैल को क्या होगा 21 दिन के बाद, काफ़ी सारे लोग सोच रहे हैं, लेकिन ऐसा ही माहौल रहा तो और दिक्कत यहाँ पर क्रिएट हो सकती है। जब हमारी आर्मी ने सर्जिकल स्ट्राइक किया था और एयरफोर्स ने एयर स्ट्राइक किया था, तभी भी कुछ लोगों ने इनसे सबूत मांगे थे। तो ऐसे सिचुएशन में जब आर्मी से सबूत मांगा जा रहा है, अपने आर्मी के ऊपर जिनको ट्रस्ट नहीं है, वो लोग ऐसे सिचुएशन में भी पॉलिटिक्स करने से पीछे नहीं हटेंगे। तो ध्यान रखिए, अगर ये जो भी आप वीडियो देख रहे हैं, जो भी लोग देख रहे हैं, तो आप जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं उनको प्लीज़ समझाइए, इनके चक्कर में ना आए। जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है घर से बाहर ना निकले, टोटली लॉकडाउन है, जान है तो जहान है, ये जीवन और मृत्यु की परीक्षा है। ना इसमें गरीब दिख रहा है, ना इसमें अमीर दिख रहा है। जिसको खाना नहीं मिल रहा है प्लीज़ उसकी आप हेल्प करें। अगर खाना नहीं मिल रहा है तो आप 10 लोगों को भी ऐसे सिचुएशन में अगर आप हेल्प के लिए पूछेंगे तो उसमें से कोई तो एक रहम दिल वाला है जो आपको खाने पीने की ज़रूर आपकी हेल्प करेगा। तो इस समय डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जहाँ है वहीं पे रुके। समझाने की कोशिश कीजिए आपके दोस्त, रिलेटिव्स या फिर जो आपके पहचान में है, जो ऐसा कर रहे हैं, गाँव जा रहे हैं, उनको प्लीज़ समझाने की कोशिश कीजिए। तो चलते हैं nifty के चार्ट के ऊपर। उससे पहले ग्लोबल मार्केट्स के हालात देख लेते हैं। अमेरिकी बाज़ार में फ्राइडे को फिर से एक बार फॉल देखने को मिला। जो वहाँ पर केसेस थे वो 1 लाख के ऊपर चले गए, तो साफ तौर पे वहाँ पे प्रेशर देखने को मिल रहा था। आरबीआई का जो मॉनेटरी पॉलिसी था वो डेट से पहले ही यहाँ पर आरबीआई ने जो मीटिंग था वो ले लिया। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। अगर आपने ध्यान से सुना हुआ तो उसमें दो बात ऐसी थी जिससे आने वाले समय के बारे में अंदाज़ा लगाया जा सकता था। पहली बात तो ये थी कि आरबीआई के जो गवर्नर है शशिकांता दास, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि इसके बाद जो रिसेशन पीरियड आएगा उसके लिए आरबीआई काफ़ी चिंतित है। यानी ये जो महामारी है अगर ये ख़त्म होती है, ये इसका पता नहीं टाइम लाइन क्या है, कब ख़त्म होगा, 1 महीना, 2 महीना या फिर 3 महीना भी, और लोग ऐसे ही अपने मन के मुताबिक काम करने लगे तो ये और भी यहाँ से बढ़ सकता है। तो ये कब तक होगा ये कहा नहीं जा सकता। इसके बाद जो रिसेशन पीरियड आएगा उसका काफ़ी टेंशन्स आरबीआई ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जताया। तो इसके मद्देनज़र मार्केट और भी यहाँ से फॉल हो सकता है अगर ये जल्दी से जल्दी कंट्रोल नहीं होता है तो। दूसरी बात उन्होंने कही, बैंकों को कहा कि 3 महीने का ईएमआई ईज कर दीजिए। 3 महीना यानी गवर्नमेंट और आरबीआई साथ साथ काम करते हैं, यानी दोनों का अगर व्यू देखें तो ये मिनिमम 3 महीना इसको लग सकता है, ऐसा फिलहाल उनका मानना हो सकता है। तो 3 महीना यहाँ से पकड़ के चलिए, अगर यहाँ से और भी कंट्रोल नहीं होती ये चीज़ें तो ये लॉकडाउन पीरियड और भी बढ़ सकता है। तो यहाँ पर सीधे तौर पे निर्देश थे, तो rate cut हो चुका है, लेकिन इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट जो कर रहे थे, जैसे अमेरिका में ऑलमोस्ट 0 तक हो गया है, तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल 0.75 बेसिस पॉइंट यहाँ पे कट कर दिया। यूरोपियन मार्केट्स देखे फ्राइडे तो वहाँ पर भी प्रेशर देखने को मिला था, और आज जब एशियाई मार्केट हफ्ते का पहला दिन है तभी SGX Nifty almost 200 point की गिरावट दिखा रहा है। निक्केई में भी 600 पॉइंट की गिरावट है। चाइना मार्केट में भी प्रेशर देखने को मिल रहा है। डाउ फ्यूचर देखे तो अभी 162 पॉइंट की गिरावट दिखा रहा है। तो इस समय और भी ग्लोबल मार्केट्स में हमें प्रेशर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। चलते हैं nifty के चार्ट के ऊपर। मंथली चार्ट से शुरू करते हैं एक बार फिर से। मंथली चार्ट में अभी 2 दिन बाकी है इस मंथ को ख़त्म होने के लिए, और ज़बरदस्त यहाँ पर लॉन्ग बेयरिश कैंडल स्टिक यहाँ पर क्रिएट हुआ है। हालांकि इसका जो 100 EMA है, ये ग्रे लाइन इसके आसपास है। ये अभी अभी 2 दिन में देखना होगा ये इसके नीचे क्लोज होता है या इसके ऊपर। 2008 में यहाँ पर इसने 2008 का फॉल था, तभी इसने 100 EMA के पास काफ़ी ज़बरदस्त सपोर्ट टेस्ट किया था 4-5 महीना, और उसके बाद एक बाउंस बैक दिखाया था, यानी कंसोलिडेशन फेज दिखाया था इस लेवल के पास। तो अभी फिर से 100 EMA के पास है। हालांकि यहाँ पर जो ये लॉन्ग बियरिश कैंडलस्टिक आ गया है तो इसका इफेक्ट ऐसा होता है कि ऐसा लॉन्ग कैंडल आने के बाद होता है कि इसका जो लो है वो भी आने वाले समय में इसका लो जो है वो ब्रेक हो सकता है, और एक इससे छोटी कैंडल बन सकती है, फिर छोटी कैंडल, फिर छोटी कैंडल, एक कंसोलिडेशन पीरियड हो सकता है, और बाद में यहाँ से एक रिकवरी, यानी वो रिकवरी बाउंस बैक यानी अपसाइड मूवमेंट में कन्वर्ट होती हुई दिखाई दे सकती है। तो चांसेस है मार्केट यहाँ से भी और भी इस लो को तोड़ने के बाद और भी नीचे की तरफ मूव हो सकता है। अगर ये इस 100 EMA के ऊपर टिकता है तो चांसेस होंगे कि यहाँ से ये बाउंस बैक दिखाए। हालांकि अभी ये सपोर्ट के पास है, कुछ कहा नहीं जा सकता कि ये जो corona virus का टेंशन है ये और कितना गहराता है, वो देखने वाली बात होगी। वीकली चार्ट में चलते हैं। वीकली चार्ट में जो ये बाउंस बैक आया है, ये बाउंस बैक आया है, तो यहाँ से अगर ऊपर की तरफ ये मूव होता है तो कहाँ पर रेजिस्टेंस के लेवल से ये आइडेंटिफाई करने के लिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल को ड्रॉ किया है। तो इसका 23.6 का ये जो लेवल था इसकी जस्ट आसपास ये आके क्लोज हुआ है लास्ट वीक। तो अगर यहाँ से ऊपर भी अगर बढ़ता है तो ऊपर में इन लेवल्स के अकॉर्डिंग ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल एक सपोर्ट है जो 8670 के पास है। हो सकता है यहाँ पर एक दिक्कत हो इसके ऊपर जाने के लिए। अगर ये हाई ब्रेक करता है लास्ट वीक का तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस का लेवल 9390 के पास होगा। डेली चार्ट में हमने यहाँ पर आइडेंटिफाई किया था RSI का पॉजिटिव डाइवर्जेंस, यानी RSI में हायर बॉटम्स बन रहे, हायर हाइज बन हायर हाइज बन रहे बॉटम्स में, लेकिन यहाँ पर प्राइस एक्शन में देखें तो यहाँ पर लोअर लोज बन रहे थे, ये देखिए यहाँ पर, तो ये क्लियरली डाइवर्जेंस है। अभी यहाँ पर हो सकता है कि ये थोड़ा सा नीचे आके इसका जो लेफ्ट शोल्डर है, यानी यहाँ पर इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बन सकता है, जहाँ पर इसका लेफ्ट शोल्डर का ये जो स्विंग लो बना है इसी के पास आके ये सपोर्ट टेस्ट करे और फिर बाउंस बैक हो, तो यहाँ पर inverted head and shoulder pattern बन सकता है। और इसका नेक लाइन अगर ब्रेक कर दिया तो यहाँ से फिर हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। अदरवाइज ये जो स्विंग लो बना है लास्ट वीक, ये काफ़ी क्रूशियल हो जाता है। इसको अगर ये ब्रेक करता है टूवर्ड साउथ की तरफ तो यहाँ से ये फॉल और भी नीचे की तरफ गहराता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो मार्केट अभी वेट एंड वॉच की कंडीशंस में है, लॉन्ग पोजीशन अगर आपको बनाना है तो। चलते 60 मिनट के चार्ट में क्विकली इंट्राडे लेवल्स को आइडेंटिफाई करेंगे। nifty इंडेक्स अगर आप ध्यान से देखें तो थर्सडे और फ्राइडे यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज बनाया है। तो अगर nifty पिवट पॉइंट के ऊपर यानी 8740 के ऊपर अगर चला जाता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, इसने यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया है, फिर थर्सडे को, फिर ये फ्राइडे को। तो इस लेवल के ऊपर अगर ये चला जाता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं। और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 8840, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकंड टारगेट होगा R1 का पिवट पॉइंट का लेवल जो कि 8958 के पास है, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। और अगर टुवर्ड साउथ की तरफ ये मूव करता है तो यहाँ पर ये जो लोअर, ये जो कंसोलिडेशन फेज है इस जोन का, इसका जो लोअर बैंड है यानी 8492, इसके नीचे अगर चला जाता है तो ही इंट्राडे के लिए हम शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। अगर पकड़ लेते हैं S1 का क्लियर पिक्चर हो जाएगा। अगर S1 को ब्रेक करता है 8442 को तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 8350, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकेंड टारगेट होगा 8224, जो कि पिवट पॉइंट का S2 का लेवल है, ये हमारा सेकेंड टारगेट होगा। तो ये था आज के इंट्राडे लेवल्स। अगर आपको ये वीडियो एनालिसिस अच्छा लगा हो तो please hit the like button, share करें, कमेंट करें, आपके दोस्तों के साथ भी इस यूट्यूब चैनल को जरूर शेयर करें। So thank you very much and happy trading. Trading fab एक ऑथोराइज पार्टनर है Discount Brokerage Firms का, जैसे कि zerodha है, upstox है, 5Paisa है। अगर आप इन तीनों में से कोई एक ट्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रेफरल आईडी के अंडर अगर आप ओपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मेंबरशिप है वो आपको एब्सोल्युटली फ्री में मिल सकती है। उसके लिए आपको करना क्या है, जस्ट यहाँ अप्लाई here के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ये वेब पेज ओपन होगा तो आपके यहाँ पर डिटेल्स आपको एंटर करने हैं, तो online process शुरू हो जाएगी। एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी है तो। अकाउंट ओपन होने के बाद आपका जो क्लाइंट आईडी है वो आपको हमें इस नंबर पे कॉल करके कंफर्म करना है ताकि हम आपको इंट्राडे प्रीमियम मेंबरशिप में ऐड कर सकें। तो ये एक छोटा इंट्रो था trading fab के बारे में।